नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अंशिका। कानपुर में जुमे की नमाज के बाद मचे बवाल के बाद Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उपद्रवियों की ऐसी क्लास लगाई थी जिसके बाद फिर एक बार अपराधियों के मन में बाबा की दहशत देखने को मिली। लेकिन ये जिहादी अब भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आए हैं। जुमे की नमाज के बाद एक बार फिर देश भर में Nupur Sharma के खिलाफ हिंसात्मक विरोध प्रदर्शन देखा गया। Delhi, Bengal, कर्नाटक, प्रयागराज समेत कई जगहों पर इन कट्टरपंथियों ने पत्थरबाजी की और Nupur Sharma के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। लेकिन इस बार जो इन कट्टरपंथियों ने हरकत की है उसका भारी खामियाजा इन्हें भुगतना पड़ेगा। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस तरह से जुमे की नमाज के बाद इकट्ठा होकर ये कट्टरपंथी इस तरह माहौल बिगाड़ने की कोशिश करते हैं, तो क्या उस जुमे की नमाज को ही बैन किया जाना चाहिए? इसी विषय पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV की एग्जीक्यूटिव एडिटर तृप्ति श्रीवास्तव। तृप्ति जी, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तृप्ति जी, जिस तरह से जुमे की नमाज के बाद लगातार इकट्ठा होकर ये कट्टरपंथी पत्थरबाजी कर रहे हैं, माहौल बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या लगता है कि आगे किस तरह के एक्शन लिए जाएंगे इनके खिलाफ?
देखिए, सबसे पहले तो ये देखना होगा कि जब इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी थी, ख़ास तौर से मैं Uttar Pradesh की बात कर रही हूँ, जहाँ उन्हें पता है कि योगी आदित्यरा-, आदित्यनाथ इस तरह की हरकतें बर्दाश्त नहीं करते। और पिछले बार जो हुआ कानपुर हिंसा जो हुई थी, जिसके बाद ये पूरा Nupur Sharma बवाल शुरू हुआ है, उसके बाद भी कार्रवाई की गई, जिस पर ये विक्टिम कार्ड लेके पहुँच गए।
जी
कई मैंने मुस्लिम नेताओं को देखा था, वो पहुँच गए थे कि बेगुनाहों को पकड़ा जा रहा है। अरे जो कैमरे में कैद हुए हैं अंदर, उन्हें ही पकड़ा जा रहा है ना। उसके बावजूद अगर इनकी इतनी हिम्मत बढ़ी है कि इतनी सिक्योरिटी होने के बाद, धारा 144 लागू होने के बाद, Uttar Pradesh में योगी का शासन होने के बाद, जो बुलडोजर बाबा जाने जाते हैं, जो कि तेजी से कार्रवाई करते हैं, अगर उसके बावजूद भी ये इस तरह की हिम्मत दिखाते हैं, तो इसका मतलब सीधे-सीधे ये है कि ये सीधे प्रशासन को चुनौती दे रहे हैं।
जी। जी।
और अगर आप प्रशासन को चुनौती दोगे और आप ये सोचोगे कि क्योंकि आप अल्पसंख्यक हो इसलिए कोई कुछ ना कहे, तो अब ये होने वाला नहीं है और ना ही सरकारों को ये करना चाहिए।
जी, लेकिन
क्योंकि जिस तरह से जुमे की नमाज में इस बार ये इकट्ठा हुए और बाहर निकलने के बाद फिर वही हरकत शुरू हुई जो कि पिछले बार हुई थी, इससे ये तो साफ हो गया कि इस तरह की कार्रवाई से इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, जेल जाने से इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, और इन्होंने जुमे की नमाज को अपने शक्ति प्रदर्शन का स्थल बना लिया है और ये धार्मिक भावनाओं के आधार पर इनको भड़काते हैं और बाहर निकल के ये मुसलमान, क्योंकि देखिए जो प्रदर्शन कर रहे हैं, आप ये क्या कहेंगे, क्या ये सारे कोई आतंकवादी तो है नहीं, ये वही लोग हैं जो उस एरिया में रहते हैं, जिनसे आ, लोग सामान खरीदते हैं या जिनसे लोग आपस में रोज मिलते हैं, जो आमने सामने से निकलते हैं, आम लोग माने जाते हैं ना।
जी। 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 जी।
अगर ये पत्थरबाजी कर रहे हैं तो फिर ये आम लोग नहीं है। और मस्जिद के अंदर नमाज के दौरान ऐसी क्या तकरीरें होती हैं, जो खुतबा पढ़ा जाता है, ऐसा क्या बोला जाता है, ये सवाल फिर से उठने लगा है, जिसके बाद बाहर निकलकर ये भीड़ ऐसी हिंसक हरकतें करती है। और इसीलिए बार बार मांग उठती है कि जुम्मे की नमाज अगर होती है तो अंदर सीसीटीवी कैमरा लगाया जाए, उसकी रिकॉर्डिंग की जाए और दुनिया को ये पता लगना चाहिए कि अंदर ऐसा इनसे क्या बोला जाता है कि बाहर निकल के पत्थरबाजी और हिंसक हरकतें करते हैं।
जी। तृप्ति जी, जिस तरह से ये हिंसात्मक प्रदर्शन हर जगह से सामने आ रहे हैं, तो क्या ये साजिश के तहत भड़काई गई हिंसा है? क्योंकि Nupur Sharma के खिलाफ तो कई जगह एफआईआर होने के बाद अब पुलिस की जांच तो जारी है, तो फिर कानून के दायरे से बाहर जाकर ये इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं, तो क्या ये पूरी साजिश के तहत किया जा रहा है?
देखिए, ये कोई पहली घटना नहीं है, बल्कि जो मैं बार-बार हर बार मैं ये सवाल उठाती हूँ कि BJP की मोदी सरकार ने पिछले आठ साल में ढेरों विकास के काम किए होंगे, लेकिन जो सबसे बड़ा काम उन्हें करना चाहिए था और सबक लेना चाहिए था वो उस नेक्सस पे, उस पूरे आतंकवादियों जिहादियों के नेटवर्क पे लगाम लगाना चाहिए था जो पिछले तीन चार साल से लगातार देश के अंदर अराजकता और दंगा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो सरकार को नीचा दिखाना चाहते हैं।
जी।
इसमें भारत की बदनामी हो रही है, उससे उन्हें कोई लेना देना नहीं है।
जी।
तमाम वो सेकुलर और लिबरल जो कि Nupur Sharma के ऊपर जब गल्फ कंट्रीज ने बोल दिया था कि हमारे इस्लाम का अपमान किया, तब वो बड़े चौड़े होकर बोल रहे थे देखो इंटरनेशनल लेवल पे हमारी बदनामी करवा दी। और ये जो बा, बा, ये जो कर रहे हैं मुसलमान मस्जिदों से बाहर निकल निकल कर जो पत्थरबाजी कर रहे हैं, जिस तरह से Nupur Sharma का पुतला फांसी की लटकाया गया है सरेआम चौराहे पे, उससे बड़ा देश का नाम हो रहा है।
जी।
एक आदमी नहीं आया, ना कोई एक्टर आया जो अपने आप को ये वामपंथी जितने हैं लिबरल सेकुलर जो इसका इसका विरोध करें या इसकी निंदा करें।
जी।
अब बात करते हैं, आप जो साजिश की बात कर रहे हैं, ये तो बहाना ढूंढ ही रहे थे। अब थोड़ा मॉडस ऑपरेंडी देखिए, आप सीए के दौरान बात देखिए कि किस तरह से लगातार ये साजिशें की जा रही हैं और क्यों मोदी सरकार के लिए मैं ये बोलती हूँ कि उन्होंने इसके ऊपर कोई काम नहीं किया और आज ये नतीजा भुगतना पड़ रहा है। सीए आंदोलन जो हुआ था तब भी जुमे की नमाज से बाहर निकले थे और लोगों को भड़काया गया था।
जी।
उसके बाद एक ऐसे कानून को लेकर पूरे देश में जो है अराजकता फैलाने की कोशिश की गई थी जिसका भारत के मुसलमानों से कोई लेना देना नहीं था। इनको ये संविधान लेकर बैठे थे, जबकि इस संविधान का उस कानून से कोई लेना देना था ही नहीं, क्योंकि इनके किसी अधिकार का उसमें हनन हो ही नहीं रहा था।
जी।
कोरोना आया, सरकार की तरफ से मैं ये नहीं कहूंगी कुछ किया गया, कोरोना आया इसलिए उनको हटाना पड़ा। उस बीच Delhi में दंगे हो गए, आपने अट्ठावन या बावन लोगों की जानें चली गई उसके दौरान, आप तब भी नहीं संभले, पूरा पीएफआई कनेक्शन सामने आया, लेकिन सिर्फ यही सुनने में मिला रेट पड़ी है, रेट पड़ी है, इसका कनेक्शन है, उसका कनेक्शन है।
जी। जी।
इसका मतलब साफ है ना कि खुफिया एजेंसियों को सारी चीज़ें पता है कि कहाँ से कनेक्शन है।
जी।
उसके बाद आपने अगर लगाम नहीं लगाई, हिजाब का मुद्दा उठा, हिजाब का मुद्दा उठा, उस हिजाब के मुद्दे का जब आपको पता है कोर्ट में कार्रवाई चल रही है और अगर आप संविधान मानते हो, मैं मुसलमानों के लिए बोल रही हूँ, तो भाई कोर्ट के आप फैसले का इंतजार करते और जो फैसला आया आप उसको भी नहीं मान रहे हो।
जी।
उसके बाद आप जो है अराजकता फैला के पूरे देश और दुनिया में आपने हिजाब के मुद्दे को ऐसे बताया जैसे भारत सरकार जो है इनका दमन कर रही, विक्टिम कार्ड लेके बैठ जाते हैं। सीए में भी विक्टिम कार्ड लेके बैठे कि मुसलमानों के साथ बुरा हो रहा है, जबकि कोई बुरा नहीं हो रहा था। हिजाब आंदोलन के दौरान भी ये मुसलमानों के इन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे ये बताया कि भारत में बुरा हो रहा है, जबकि कोर्ट के फैसले को ये मानने को तैयार नहीं है। क्यों अलकायदा जो है वो उस लड़की को की तारीफें करता है, मुस्कान खान की?
जी।
क्या लेना देना अलकायदा का भारत की मुसलमान लड़की से?
जी।
ये कनेक्शंस है ना आपस में, कहाँ से पैसा आता है इन लोगों के पास आंदोलन करने के लिए इतने बड़े स्तर पे। अब आप आइए यहाँ पर, जब ये हिंदू नववर्ष हुआ तब पत्थरबाजी हुई, उसके बाद रामनवमी के जो हाँ शोभा यात्राएं निकली, उस पर एक साथ सात जगह पर एक जैसी मॉडस ऑपरेंडी के तहत पत्थरबाजी होती है।
जी। रामनवमी।
क्या ये संयोग हो सकता है?
जी।
और वही मॉडस ऑपरेंडी आप ये देखिए कि ये जुम्मे की नमाज के बाद हुई कि यहाँ यूपी में शुरू हुआ दस जिलों में, उसके बाद आप देख रहे हैं कर्नाटक में, जम्मू में, Delhi में, सब जगह एक साथ, और वही हरकतें, पत्थर मारो और पुलिस को पीछे करो।
जी।
अब यहाँ भी प्रशासन की गलती है कि आप गोली नहीं चला सकते।
जी।
एक बार अगर चार लोग मर गए ना गोली चलाने पे, तो ये फिर विक्टिम कार्ड लेके बैठ जाएंगे। देखिए चाहते भी यही है कि देखो मुसलमानों को जो है गोली मार दी गई, प्रशासन ने जो है बंदूकें चला दी। इनको चीन के लोग नहीं दिखते हैं जहां असल में मुसलमानों के साथ बुरा हो रहा है।
जी।
जो उइगर मुसलमान हैं उनको मस्जिदें तोड़ के टॉयलेट बना दिए गए, दाढ़ी नहीं रखने देते इन लोगों को, नमाज नहीं पढ़ने देते, रोजे नहीं रखने देते वो, लेकिन वो मुसलमान नहीं है, उनके किसी भी मानवाधिकार का हनन नहीं हो रहा भारत में, क्योंकि इनका गैंग सक्रिय है।
जी। जी। जी।
और मैं जो शुरू से आपको बोलती रही हूँ और मैं लगातार ये बात बोलती रही हूँ कि भारत के अंदर इनका जो नेक्सस है वो बहुत तेज़ी से फैला है, और ऐसा नहीं है कि खुफिया एजेंसियों की इसकी जानकारी नहीं है। सिक्योरिटी एजेंसीज पूरी तरह से अलर्ट रही हैं, तभी अभी तक कोई बड़ा आतंकवादी हमला करने में या बड़े स्तर पर दंगा फसाद करने में कामयाब नहीं हो पाए हैं। लेकिन ये हरकतें बता रही हैं कि आप इनको छूट देते जा रहे हैं और इनकी हिम्मत बढ़ती जा रही है, लेकिन ये अब बर्दाश्त के बाहर है, क्योंकि ये कब तक चलेगा।
जी। तो तृप्ति जी जी तृप्ति जी, अब जिस तरह से ये प्रदर्शन हुआ, पहले भी आपने बताया सीएए के दौरान भी जुम्मे की नमाज के बाद ही आ, लोगों ने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था। इस बार भी कानपुर में हमने देखा जुम्मे की नमाज के बाद प्रदर्शन की खबरें सामने आई। इस बार भी जब जुम्मे की नमाज थी उसी के बाद ये हिंसात्मक घटनाएं सामने आई हैं। तो लगातार अब एक सवाल उठने लगा है कि जुम्मे की नमाज को ही बैन किया जाना चाहिए। तो आपको क्या लगता है, क्या योगी सरकार की ओर से या देश भर की बाकी सरकारों की ओर से ये फैसला लिया जाएगा?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये शुरुआत होगी ना तो वो Uttar Pradesh से ही होगी, क्योंकि योगी आदित्यनाथ ही इकलौते ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो इतना साहसिक कदम उठा सकते हैं, और वो भी पूरे तथ्यों के साथ।
जी।
आप एक बार करोगे, दो बार करोगे, लेकिन जब आपको पता है कानपुर हिंसा के बाद से लगातार कार्रवाई हो रही है, उसके बाद भी अगर ये होता है तो वो पूछेंगे ना उन मौलानाओं से जिनकी जिम्मेदारी बनती थी कि इस तरह की हिंसक हरकतें ना हो, जिनकी जिम्मेदारी बनती थी कि मुसलमानों को बाहर निकलने पे इस तरह की हरकतें करने से रोके, जो ये दावा करते हैं कि मुस्लिम उनकी तकरीरें सुनते हैं, तो अगर आपकी तकरीरें नहीं सुनते हैं तो फिर प्रशासन को तो कदम उठाना ही पड़ेगा ना।
जी। जी।
अगर आपके बस के नहीं है ये जिहादी कंट्रोल में रखना, तो फिर प्रशासन को अपने हिसाब से काम करना पड़ेगा।
जी।
और सबसे बड़ी बात यही है कि अगर अगर ये हरकतें बंद नहीं हुई और जो हुआ है इस बार जुम्मे पर, और वो भी देश भर में, वो सीधे सीधे ये चुनौती दी गई है कि वो भारत के प्रशासन, भारत की सुरक्षा व्यवस्था को सीधे चुनौती दे रहे हैं और उसको मानते ही नहीं है।
जी।
इसलिए भारत के जितने भी राज्य हैं उनमें से मैं Uttar Pradesh का इसलिए उदाहरण दे रही हूँ कि वहां हो सकता है कि अब जुमे की नमाज पर ही बैन लगा दिया जाए। फिर देखते हैं कैसे विक्टिम कार्ड खेलते हैं।
जी, देश भर में जुमे के दिन इकट्ठा होकर ये कट्टरपंथी लगातार माहौल खराब करने की कोशिशों में लगे हैं, लेकिन जिस तरह से सीएम योगी की ताबड़तोड़ कार्रवाई इस मामले में जारी है, उसके बाद इन लोगों की इन नापाक हरकतों से अब जुमे की नमाज पर बैन लगाए जाने की मांग उठनी शुरू हो गई है। Nupur Sharma ने जो टिप्पणी मोहम्मद साहब पर की है, उसके बाद पुलिस की कार्रवाई जारी है, जिसके तहत उनसे पूछताछ की जा रही है। लेकिन जांच के परिणाम का इंतजार करने के बजाय लगातार ये कट्टरपंथी बार-बार हिंसात्मक घटनाओं को अंजाम देकर माहौल खराब करने की कोशिशें कर रहे हैं, जिसका भारी खामियाजा भी अब इन्हें बहुत जल्द भुगतना पड़ेगा। इस विषय पर चर्चा के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
सबसे बड़ा सवाल में मेरे साथ आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।